नमस्कार दोस्तों आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर टीवी रिपेर एंड इलेक्रोनिक्स में दोस्तों आज हम दो-तिन बात जानेंगे जिससे हम अपना किम्ती टीवी को जल्दी खराब होने से बचा सकते हैं जाने-अंजाने में हम लोग एक-दो गलती कर देते हैं जिससे हम अपना किम्ती टीवी को जल्दी खराब कर देते हैं हम जब भी एक टीवी में प्रोग्राम देखते हैं वो प्रोग्राम खतम होने के बाद हम टीवी को रिमोट कंट्रोल से आफ करके छोड़ देते हैं स्वीच बोर्ट से स्वीच को आफ करना हम भूल जाते हैं ऐसा करने से टीवी का अंदर एसी 220 वोल्ट इन्पुट होता रहता है और उसका वज़े से टीवी का जो मदर बोर्ड में लगा हुआ पावर सप्लाई है वो जल्दी खाराव होता है और कभी-कभी तो देखा गया है पावर सप्लाई का साथ में टीवी का प्रोसेसर भी खराव हो जाता है तो इसलिए हम जब भी टीवी को रीमोट कंट्रोल से आफ करते हैं तो शाथ यसाथ तुरंथ टीवी का स्वीच भी जो स्वीच बोर्ट में स्वीच होता है उसे भी आफ कर दना चाहिए ताकि टीवी में वर्टेज इनपुट ना हो और टीवी सुरक्षित रहे और दूसरा बात है जो हम रात में सोने जाते हैं सोने से पहले टीवी का जो पावर प्लग है उसे बाहर निकालके रखना चाहिए सौकेट से साथ में सेटव बॉक्स का भी पावर प्लग को स्वीच बोट से बाहर निकालके रख देना चाहिए ताकि रात में आया हुआ कि हम वोल्टेज यानी कि अचानक से आया हुआ हुआ हाई वोल्टेज जैसे कि ठंडरिंग बजरपात कावय वोल्टेज या सॉट Państ पबोर्टेज हुआ है crit वोर्टेज आया हुआ टीवी इंपुट ना हो और टीवी शुरप्षित रहे और ज्यादातर मुझे एक सवाल पूछा जाता है क्या सर हमें स्टेविलाइजर टीवी का साथ जोड़ के रखना चाहिए मेरा तो यही कहना है कि आजकल का जितना भी एलेडी और लसेडी टीवी है इन सभी टीवी में स्टेविलाइजर का ज़रूरत नहीं है अजकल का टीवी मे जो पाउर सप्के में आथा है वह बहुत आच्छा क्वालिटी का होता है ठोड़ा बहुत हाई वोल्टेज लौ वह व्लटेज वह टीवी का पावर सप्केल खुदी एक्जेस्ट कर लेता है इसलिए LED LCD TV में स्टेविलाइजर का जरूरत नहीं है हाँ अगर आप गाउं देहात में हैं वहां वोल्टेज कम होता है वहां पर एक स्टेविलाइजर का जरूरत होता है लेकिन स्टेविलाइजर कौन सा होना चाहिए जिस स्टेविलाइजर में वोल्टेज एक्जेस्ट का नौब होता है यानि कि आटो कट स्टेविलाइजर आटो कट स्टेविलाइजर TV के लिए अच्छा होता है ताकि high voltage आने पर भी TV sundown में चला जाए और हम manually उसे exist कर पाए लेकिन अगर रात में या दुपहर में कमी भी किसी भी समय थंडरिंग यानि की बजरपाद का voltage आया तो stabilizer से भी TV में घुझ सकता है तो इसलिए हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी climate खराब हो आपको लगे कि अब बजरपाद गिरने वाला है तो उससे पहले ही उसका बजरपाद गिरने के बाद नहीं बजरपाद गिरने से पहले ही आपको stabilizer का plug या TV का plug या setup box का plug बाहर में निकाल के रख देना चाहिए ताकि कहीं से भी बाहर से TV में आई voltage input ना हो और TV खराब ना हो तो यही दो चार बात हमें ध्यान में रखके चलना चाहिए तब हमारा किमती TV भी ज्यादा दिन तक चलेगा और हमारा साथ देगा और दोस्तों देखा गया है कि बजरपात से पाउर सप्लाई, मदर बोर्ट और साथ में डिस्प्ले भी खराब होता है इसलिए हमेशा हमें त्यान में रखना चाहिए कि रात में सोने के वक्त और क्लाइमेट खराब होने के वक्त स्वीच बोट से प्लक को बाहर निकालके रख दे तब हमारा किमती टीवी ज्यादा दिन तक लास्टिंग करेगा और एक दो टीप्स हैं जो कि मैं पहले का वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूं जिससे आपका टीवी का डिस्पले और बैकलाइट कैसे जल्दी खराब ना हो उसे ज्यादा दिन तक शुरक्षित रखे उसका भी मैंने टीप्स दे दिया है आप लोग चाहें तो उन वीडियो को देख सकते हैं और उससे आप लोग थोड़ा बहुत आइडिया ले सकते हैं तो दोस्तों आज का ये छोटा सा टीप्स आप लोगों को कैसा लगा कॉमेंट लाइक और शेयर किजिएगा जिनों ने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में इससे भी अच्छा अच्छा इंफोर्मेटिव वीडियो इसी चैनल पर आने वाला है तो आज के लिए इतना ही हम फिर मिलते हैं थन्यवाद दोस्तों